नमस्कार दोस्तों, Aao Sikhen चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं दो रंग का एक बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन लाई हूँ। इसे चाहे आप बच्चों के स्वेटर में डालिए, लेडीज़ स्वेटर में डालिए, gents sweater में डालिए, cap में, हैट में, शूज़ में, सॉक्स में, चाहे top में, pullover में, चाहे किसी भी मनचाहे प्रोजेक्ट में इसे डालिए, ये सब में बहुत ही अच्छा लगेगा और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। इसे बनाने के लिए हमें छः के मल्टीपल फंदे चाहिए और पाँच फंदा एक्स्ट्रा, या यूँ कहें कि छः का मल्टीपल फंदे चाहिए और एक फंदा कम। तो चलिए फ्रेंड्स, हम डिज़ाइन बनाते हैं। तो बॉर्डर बनाने के बाद ये डिज़ाइन का पहला लाइन है और सामने से, तो हम बॉर्डर वाले ऊन के रंग से ही सभी फंदे सीधे बना लेंगे। ये डिज़ाइन पहले लाइन से ही शुरू हो जाता है। तो पहली लाइन में हम सभी फंदे सीधे बना लेंगे। तो पहली लाइन में हमने सभी फंदे सीधे बना लिए। अब ये दूसरा लाइन है और रॉन्ग साइड, तो हम चार फंदे उल्टा बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार। फिर उन दूसरी ओर करेंगे तीन फंदा सीधा, एक, दो, तीन। तो पहला फंदा एज स्टिच है, उसके बाद इन्हीं छह फंदों को हमें पूरी लाइन में दोहराना है। उन अपनी ओर करना है, तीन फंदा उल्टा, उन दूसरी ओर करना है, तीन फंदा सीधा, एक, दो, तीन। उन अपनी ओर करना है, तीन फंदा उल्टा, एक, दो, तीन। उन दूसरी ओर करना है, तीन फंदा सीधा। तो इन्हीं छह फंदों को हम पूरी लाइन में दोहराएंगे। तो शुरुआत में भी चार फंदा उल्टा था और लास्ट में भी चार फंदा उल्टा आएगा।
तो हमने प्राइमरी कलर के उनसे दो लाइन बना लिया। अब हम सेकेंडरी कलर को अटैच करेंगे। तो डिज़ाइन का तीसरा लाइन सामने से और दूसरे रंग के ऊन से। तो पहला फंदा हम सीधा बुनेंगे, फिर तीन फंदा स्लिप करेंगे। एक, दो, पहला फंदा हमने सीधा बुना, तीन फंदा स्लिप किया, ऊन पीछे की तरफ है। और अब तीन फंदा उल्टे, एक, दो, तीन, फिर तीन फंदा स्लिप करेंगे और तीन फंदा, देखिए ये उल्टा फंदा बुना गया है, इसे हम सीधा बुनेंगे। एक, दो, तीन, फिर तीन फंदा स्लिप करेंगे, फिर तीन फंदा सीधा, एक, दो, तीन। तो ये पहला फंदा एज स्टिच है और इन्हीं छह फंदों को, यानी तीन फंदा स्लिप करना है और तीन फंदा उल्टा, तीन फंदा सीधा। इन्हीं छह फंदों को तीन फंदा स्लिप करना है और तीन फंदा सीधा। तो तीन फंदा ये सीधा हो गया। देखिए तीन उल्टे फंदों, फंदे थे तो इसी के ऊपर वाले तीन फंदे जो हैं, तीन उल्टे फंदे जो थे, इन्हीं को इस लाइन में तीन फंदा सीधा बनाया गया है और जो सीधे वाले फंदे थे उसे हम स्लिप करेंगे। तो ये तीन फंदे सीधे हैं, यानी इसे हमें स्लिप करना है। और देखिए ये तीन फंदा उल्टा बुना गया है तो इसे हम सीधा बुन लेंगे। एक, दो, तीन। देखिए तीन फंदा ये सीधे हैं, यानी कि इसे हमें स्लिप करना है। ये तीन फंदा उल्टा बुने गए हैं तो सेकेंडरी कलर से बुनते समय इन्हें हम सीधा बना लेंगे। तीन फंदा सीधा, यानी इसे हम स्लिप करेंगे और लास्ट फंदा एज स्टिच है तो इसे हम सीधा बना लेंगे। फोर्थ रो और रॉन्ग साइड।
पहला फंदा स्लिप करेंगे, अगला फंदा उल्टा बुनेंगे, नेक्स्ट फंदा स्लिप करेंगे और देखिए तीन बुने हुए फंदे हैं तो दोनों साइड से एक एक फंदा और ले लेंगे, यानी कि पांच फंदा हम उल्टा बुनेंगे। जो फंदा हमने सामने से सीधा बुना था अब पीछे की तरफ से वो उल्टा हो जाएगा, तो पांच फंदे उल्टे बुने हुए, स्लिप किए हुए तीन फंदों में से एक एक फंदा दोनों साइड में हम ले लेंगे और बीच वाला फंदा वापस इसे स्लिप कर लिया जाएगा। देखिए ये तीन फंदे हमने सामने से सीधे बुने थे तो इस साइड से ये तीन फंदे उल्टे हो गए। अब साइड से एक एक फंदे ले लेंगे तो ये हो जाएगा पांच फंदा उल्टा, एक, दो, तीन, चार, पाँच। अब स्लिप किए फंदे में से एक फंदा इधर आ गया, बीच वाला फंदा वापस हम स्लिप कर लेंगे और तीसरा फंदा दूसरी साइड में उल्टा बुन लिया जाएगा। तो एक, दो, तीन, ये चार हो गया और साइड से एक फंदा ले लेंगे तो हो जाएगा पाँच। तो पांच फंदे उल्टे बुन लेंगे। बीच वाला फंदा स्लिप किए हुए फंदे का बीच वाला फंदा इसे वापस स्लिप करेंगे और साइड के फंदे उल्टे बना लेंगे। तो पांच फंदा उल्टा, बीच वाला स्लिप किए हुए फंदे का दूसरा फंदा वापस स्लिप करेंगे और साइड के फंदे बुन लेंगे। बीच वाला फंदा स्लिप करेंगे और लास्ट में अब ये दोनों फंदे उल्टे बना लेंगे। तो इस सेकेंडरी कलर से ये दूसरा लाइन और डिज़ाइन का चौथा लाइन। अब ये डिज़ाइन का पांचवा लाइन है और सामने से। तो अब सेकेंडरी कलर के उन से सभी फंदे सीधे बना लेंगे, यानी हमारा ये डिज़ाइन का पांचवा लाइन, ये हमारा पहला लाइन। अब सेकेंडरी कलर के उन से सभी फंदे सीधे बना लेंगे।
तो सेकेंडरी कलर से सारे फंदे सीधे बना दिए गए हैं। अब ये रॉन्ग साइड है और अब सेकेंडरी कलर के उनसे अब हम अपना दूसरा लाइन दोहराएँगे, लेकिन अब हमें थोड़ा सा इसमें चेंज कर लेना है। तो दूसरे लाइन में हमने चार फंदा उल्टा बुना था और अब हम अब हम चार फंदा सीधा बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार। उन अपनी ओर करेंगे और तीन फंदा उल्टा। तो ये पहला फंदा एज स्टिच है और इन्हीं छह फंदों को हमें पूरी लाइन में दोहराना है। तीन फंदा सीधा, एक, दो, तीन और तीन फंदा उल्टा, एक, दो, तीन। उन दूसरी ओर तीन फंदा सीधा, एक, दो, तीन। उन अपनी ओर तीन फंदा उल्टा, एक, दो, तीन। तो इन्हीं छह फंदों को पूरी लाइन में दोहराना है। अब देखिए, शुरुआत में हमने चार फंदा सीधा बुना था तो लास्ट में भी चार फंदा सीधा ही आएगा। तो हमने सेकेंडरी कलर के ऊन से चार लाइन बनाया। शुरुआत में हम प्राइमरी कलर से दो लाइन बनाएँगे, उसके बाद डिज़ाइन चार चार लाइन का बनता चला जाएगा। शुरुआत में हमने हाफ डिज़ाइन ही बनाया है, उसके बाद चार चार लाइन का डिज़ाइन बनेगा, यानी प्राइमरी कलर से भी चार लाइन और सेकेंडरी कलर से भी चार लाइन। अब अब हम इन चार अब हम इन चार उल्टे फंदों को प्राइमरी कलर के ऊन से सीधा बुन लेंगे। एक, दो, तीन और चार उल्टे फंदे अब चार सीधे फंदे हो जाएँगे। और ये जो सीधे फंदे हैं इसे हम स्लिप कर लेंगे। तो पहला फंदा एज स्टिच है और इन्हीं छह फंदों को हमें पूरी लाइन में दोहराना है। ये देखिए तीन उल्टे फंदे हैं तो इन्हें हम सीधा बुन लेंगे। एक, दो, तीन और ये तीन सीधे फंदे हैं तो इन्हें हम स्लिप कर लेंगे। तो तीन सीधा उन दूसरी ओर ही रहेगा और तीन स्लिप, तीन सीधा और तीन स्लिप, तीन सीधा, तीन स्लिप और लास्ट में चार फंदे हैं तो इन्हें हम सीधा बना लेंगे। और रॉन्ग साइड से अब देखिए स्लिप किए हुए फंदे में से एक फंदा इस साइड में और एक फंदा इस साइड में चला जाएगा और बीच में एक फंदा रह जाएगा, यानी कि अब हम पांच फंदे उल्टे बनेंगे। चार फंदा ये है और एक फंदा इधर से आ जाएगा तो पांच फंदा उल्टा, एक, तीन, चार और पाँच, और बीच वाला फंदा इसे वापस स्लिप कर लेंगे। फिर पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार और पाँच, एक फंदा स्लिप कर लेंगे। फिर पांच फंदा उल्टा, एक, तीन, चार, पाँच, बीच वाला फंदा स्लिप कर लेंगे। फिर पांच फंदे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पांच फंदे उल्टे, बीच वाला फंदा स्लिप कर लेंगे और फिर पांच फंदे उल्टे। अब देखिए अब एक फंदा ये बीच में रह गया है तो अब फिर प्राइमरी कलर के ऊन से सभी फंदे सीधे बना लेंगे। प्राइमरी कलर के ऊन से सभी फंदे सीधे बना लिए गए। अब हम फिर रॉन्ग साइड में हैं और अपने दूसरे लाइन को दोहराएंगे, यानी कि चार फंदा, चार फंदा उल्टा, दो, तीन, चार, उन दूसरी ओर चार फंदा सीधा, सॉरी तीन फंदा सीधा, एक, दो, तीन फंदा सीधा, उन अपनी ओर तीन फंदा उल्टा, दो, तीन, उन दूसरी ओर तीन फंदा सीधा।
उन अपनी ओर तीन फंदा उल्टा, उन दूसरी ओर तीन फंदा सीधा। तो तीन फंदा उल्टा और तीन फंदा सीधा बुनते हुए पूरी लाइन दोहरा लेंगे। और शुरुआत में चार फंदा उल्टा था तो लास्ट में भी चार फंदा उल्टा ही आएगा। देखिए ये हमारा प्राइमरी कलर से चार लाइन पूरा हो गया है। तो अब फिर अब सेकेंडरी कलर के उनसे तो पहला फंदा सीधा बुनेंगे। अब देखिए ये सीधे फंदे हैं, यानी कि इन तीन फंदों को हमें स्लिप करना होगा। और ये देखिए तीन उल्टे फंदे हैं, यानी इन्हें हम सीधा बुनेंगे। एक, दो और तीन। तो पहला फंदा एज स्टिच है और इन्हीं छह फंदों को हमें दोहराना है। सीधे वाले फंदों को स्लिप कर लेना है, उन दूसरी तरफ ही रहेगा, पीछे की तरफ ही रहेगा। और ये तीन उल्टे फंदे इन्हें हम सीधा बुन लेंगे। तो सीधा फंदा स्लिप करना है, उल्टा फंदा सीधा बुन लेना है। सीधा वाला फंदा स्लिप करना है और ये तीन उल्टे फंदे इसे हम सीधा बुन लेना है। लास्ट फंदा सीधा। और अब तीन फं, फंदे ये स्लिप किए हुए फंदे में से एक एक फंदा दोनों साइड में चला जाएगा, तो पांच फंदा उल्टा, एक फंदा स्लिप हो जाएगा। यानी कि यहाँ पे उल्टे स्लिप किए हुए फंदे में से एक फंदा इस साइड में, एक फंदा इस साइड में चला जाएगा, यानी कि यहाँ पे दो फंदे उल्टे हो जाएंगे। तो दो फंदा उल्टा, एक फंदा स्लिप करेंगे और फिर यही पांच फंदे उल्टे, एक फंदा स्लिप का क्रम चलता जाएगा। पांच फंदे उल्टे, एक फंदा स्लिप, पांच फंदा उल्टा, एक फंदा स्लिप।
लास्ट में दो फंदा उल्टा। और अब सेकेंडरी कलर से सारे फंदे सीधे। तो चार लाइन का ही डिज़ाइन है। शुरुआत में हमें आधा डिज़ाइन ही बनाएंगे, उसके बाद यानी कि तीसरा और चौथा लाइन यहाँ पे बनाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, डिज़ाइन बनके तैयार है। एक लाइन के रंग के ऊन से चार लाइन बनाने के बाद दूसरा रंग के ऊन से चार लाइन बनाया जा रहा है। और शुरुआत में हमने प्राइमरी कलर से सिर्फ दो ही लाइन बनाया, उसके बाद चार लाइन सेकेंडरी कलर से, चार लाइन प्राइमरी कलर से, चार लाइन सेकेंडरी कलर से, चार लाइन प्राइमरी कलर से। यानी पहली लाइन में सिर्फ हाफ डिज़ाइन बन रहा है, उसके बाद चार चार लाइन का डिज़ाइन बनना शुरू हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, डिज़ाइन बन के तैयार है। डिज़ाइन आपके सामने है। सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा। तो डिज़ाइन बन के तैयार है। आशा है आपको अच्छा लगा होगा। तो यदि आपको डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो कृपया इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, डिज़ाइन को अपने दोस्तों में, अपने रिश्तेदारों में शेयर करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।